नमस्कार स्वागत है आप सभी को हमारे यूटूब चैनल पे दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि Amazon अप्लिकेशन में 2-step verification कैसे कर सकते हैं काफी असानी से गाईज Amazon में 2-step verification आउन करना बेहदासान है आप 2 मिनिट में आप Amazon का 2-step verification आउन कर सकते हैं तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से एक छोड़ी request करना चाहूंगा यदि आपने अभी तेक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ओपन करने के बाद गाईज आपको पूरा process देखिए हाँ पर कैसे करना है आपको उपर में आपको menu बार दीख रहा होगा menu बार पर आपको click करना होगा menu बार पर click करने के बाद गाईज आपको your account का option दीख जाएगा your account योर एकॉंट का उप्षन देख सकते हैं यहां पर दिखरा है योर एकॉंट का उप्षन पर आपको क्लिक करना है उसके बाद गाईज यहां पर बहुत सारे उप्षन आपको देखने को मिल जाता है गाईज यहां पर देख सकते हैं इतना सवरा उप्षन है यहां पर आपको स security login and security का option पर आपको click करना होगा उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं तो इस परकार का interface आता है यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ से आप password भी change कर सकते हैं लेकिन हमें two step verification on करना है तो देख सकते हैं guys यहाँ पर two step verification का option यहाँ पर देख रहा है हमें इडिट पर क्लिक करना है इडिट पर क्लिक कर लिजे उसके बाद यहां पर देख सकते हैं तो आपको लॉग इन करते समय इमेज उनके पासवर्ड के साथ साथ आपको OTP भी मांगा जाएगा आपके नमबर पर सेंड किया गया तो गाइज यहां पर गेट इसस्टार्टिट पर हम क्लिक कर लेंगे इस नमबर से आप Amazon का account बनाया हुए है जिस number से Amazon का account लॉगिंग किये हुए है वो number यहाँ पर feel कर लेना है तो चलिए यहाँ पर feel कर लेते हैं यहाँ पर देख सकते हैं feel कर लिए उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं continue का option आपको देखने को मिल रहा है continue पर हमें click कर लेना है कंटिन्यू पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो हमारे नंबर पर एक OTP आएगा तो देख सकते हैं OTP आ चुका है अब यह OTP यहां फील कर लेते हैं यहां पर देख सकते हैं फील कर लिए उसके बाद कंटिन्यू पर फिर से हम क्लिक करेंगे कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं गाइ तो यह आपको यह फोन में आपको OTP नहीं खो जा जागा अगर इस पर नहीं क्लिक करते हैं तो आप जो फोन में आप लॉग इन किये हुए हैं उसमें भी आपको बार बार OTP फील करना होगा तो simply यहाँ पर guys यहाँ पर do not require OTP पर क्लिक कर लेते हैं और नीचे वाला option पर हम क्लिक कर लेंगे I got it please stand on to a step verification इस पर क्लिक कर लेते हैं उसके बाद guys यहाँ पर देख सकते हैं guys यहाँ पर लिखा हुआ है you have turned on to a step verification मेरा जो image on account में to a step verification on हो चुका है अब जब भी हम दूसरे phone में login करेंगे तो हमें OTP की जरूरत होगा guys तो इस परकार से आप image on application में to a step verification लगा सकते हैं काफी आसानी से तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like कर दीज़े friends का साथ share कीज़े और channel पर नहें तो channel को subscribe करके bell icon प्रेस कीज़े फिर मिलता है next video में thank you